दोस्तों स्वागत है आपका। आज हम सामान्य हिंदी में बात करेंगे प्रमुख गुरु और उनके शिष्यों के बारे में। यहाँ से जनरली कभी कभार का क्वेश्चन पूछ लेते हैं। छोटा सा टॉपिक होगा, दस मिनट का, दस मिनट का भी नहीं होगा। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं इसको हम। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि साहित्य पे जो है मैं थोड़ा सा रिसर्च कर रहा हूं कि कौन-कौन से टॉपिक मुझे आपको पहले बताने चाहिए, तो थोड़ा सा उसमें मुझे टाइम जरूर लग रहा है, मैं लेकिन जल्द से जल्द आप तक आ, सारे जो टॉपिक्स हैं वो मैं लेके आऊँगा, ठीक है। तो और इसके अलावा कोई भी टॉपिक अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो आप वो एक बार मुझे कमेंट करके बता दें, तो जिस टॉपिक के सबसे ज़्यादा कमेंट्स मेरे पास आएंगे तो मैं कोशिश करूंगा कि वो टॉपिक सबसे पहले मैं कंप्लीट कर पाऊँ। जैसे आपके जो एसआई में क्वेश्चन आते हैं वो रचनाओं पे क्वेश्चन आते हैं जनरली, ठीक है। और रचनाओं के अलावा जो रचनाएं हैं उनकी भाषा भी पूछ ली जाती है कि रचना किसकी है और किस भाषा में ये लिखी गई है। तो अभी तक का जो मेरा मतलब मैंने देखा है ज़्यादातर पेपर्स में स्टार्टिंग के, उनमें इसी तरीके के क्वेश्चन आए। लेकिन आप थोड़ा सा एक बार आप भी मुझे बताएं कि आप पढ़ना क्या चाहते हैं। जैसे व्याकरण में अलंकार के मेरे पास बहुत सारे कमेंट्स आए थे पिछले वीडियो में, तो वो मैं जल्द ही आपको अलंकार का पूरा थ्योरी दे रहा हूं मैं आपको जल्द ही, आज या कल की डेट में। और थ्योरी के साथ साथ mp si में जितने भी अलंकार के क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो सारे मैं आपको विद एग्जाम्पल्स समझाऊंगा। एक एक पॉइंट को मैं एग्जाम्पल के माध्यम से समझाऊंगा। आप बिल्कुल निष्फिक्र रहें, अलंकार का एक भी क्वेश्चन आपसे नहीं छूटेगा। चलिए दोस्तों इस देखते हैं हम तो प्रमुख गुरु और उनके शिष्यों के बारे में। हालांकि देखिए कुछ बहुत इंपॉर्टेंट हैं तो वो मैं आपको बताता जाऊंगा और कुछ ठीक हैं जो मतलब आपको पता होना चाहिए बस, लेकिन जो इंपॉर्टेंट है वो तो बिल्कुल आप याद ही कर लें। जैसे गो, गोविंद योगी, तो गोविंद योगी के जो शिष्य हैं वो हैं शंकराचार्य, शंकराचार्य, ठीक है। फिर है मत्स्येंद्रनाथ या मच्छंदरनाथ, ठीक है, तो ये इनके जो शिष्य हैं वो हैं गोरखनाथ। यादव प्रकाश, तो यादव प्रकाश के जो शिष्य हैं वो हैं रामानुज आचार्य, ये इंपॉर्टेंट है, रामानुज आचार्य। नारद मुनि, तो इनके शिष्य कौन है? निम्बार्क आचार्य, निम्बार्क आचार्य, ठीक है। राघवानंद, तो इनके हैं रामानंद, ठीक है। अब जो रामानंद हैं तो रामानंद के टोटल बारह प्रसिद्ध शिष्य हैं, जिनमें से अनंतादास, सुखानंद, सुरसुरानंद, नरहयानंद, भवानंद, पीपा जो राजपूत राजा थे, कबीर जो जुलाहा थे, सेना जो नाई थे, धन्ना जो जाट किसान थे, रैदास जो चमार थे, पद्मावती और सुरसरी। अब दोस्तों आप लोग सोच रहे होंगे कि इतनी सारी चीजें हैं तो हम याद कैसे करें। देखो मैं आपको एक छोटा सा ट्रिक बताता हूँ। ट्रिक नहीं है एक्चुअली, एक तरीका है बस आपको याद कराने का। देखिए जब आप इन चीजों को पढ़ोगे, पहली चीज तो ये होती है कि जब आप इन चीजों को बुक से पढ़ोगे तो आपको लगेगा बड़ी बोरियत होगी इनको पढ़ने में, ठीक है। आप दो चार दो चार मिनट पढ़ोगे फिर करोगे यार बकवास है छोड़ो, दो, दूसरा टॉपिक देखते हैं। तो ऐसे जो टॉपिक्स हैं इनको आप वीडियो के माध्यम से पढ़ें, ठीक है। आप वीडियो कम से कम दो से तीन बार ये वीडियो देखो, ठीक है। जैसे पांच सात मिनट का ही तो वीडियो है, पांच सात मिनट का वीडियो अगर बनेगा तो आप ये मान के चलिए कि आप इसको पंद्रह मिनट में तीन बार देख लोगे, ठीक है, पंद्रह बीस मिनट में तीन बार देख लोगे। इससे क्या होगा, आपके माइंड में ये चीजें सेट हो जाएंगी, देख रहे हो सुन रहे हो, इसलिए माइंड में चीजें सेट हो जाएंगी, आपकी मेमोरी में स्टोर हो जाएंगी। जब आप ये ऑप्शन देखोगे तो आपको इनके आंसर याद आ जाएंगे। मैं गारंटी ले रहा हूं इस बात की, ये मेरा एक्सपीरियंस है, ठीक है। और मेरी कोचिंग में भी बच्चे, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो बोलते हैं कि सर ये चीज़ें मतलब याद नहीं हो पाती हैं। मैं तो उन्हें, उनको भी मैं ये सारी चीज़ें इसी तरीके से ट्रिक्स उनको मैं समझाता हूँ। तो चलिए दोस्तों, इस तरीके से आप इनके बस नाम सुन लें एक एक दो दो बार, तो आपको ये डेफिनेटली याद हो जाएंगे। देखिए अब जैसे ये रामानंद हैं, इनको याद करने एक तरीका ये है आपका, जैसे रामानंद हैं तो रामानंद में रामानंद, नंद लगा हुआ है, तो देखो आ, यहाँ पर अगर देखो तो ये क्या हो रहा है, नंदा। अगर बीच का ता छोड़ दो, सा छोड़ दो, आ छोड़ दो, तो क्या बच रहा है, नंदा। फिर क्या आ रहा है, सुखानंद, फिर आ रहा है सुरसुरानंद, फिर आ रहा है नरहरा, नरहयानंद, फिर क्या आ रहा है, भवानंद, ठीक है। तो इतने सारे तो पहले इसमें नंद ही हो गए, तो ये तो आपको याद हो ही जाना चाहिए, ठीक है। अब क्या बचता है, पीपा, ठीक है। तो ये राजपूत राजा थे। कबीर, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि यहाँ पे कबीर हैं। इसके बाद सेना, धन्ना, रैदास, ये इंपॉर्टेंट हो गया। देखिए जहां रैदास है, पद्मावती इंपॉर्टेंट है, सुरसरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये इतने सारे इनके बारह प्रसिद्ध शिष्य थे। नेक्स्ट है वल्लभाचार्य। तो वल्लभाचार्य के शिष्य कौन थे, Surdas, very very most important, ठीक है। रैदास, ठीक है, तो रैदास के, रैदास के जो गुरु थे वो कौन थे, रामानंद, ठीक है। और इनकी जो शिष्य थी वो कौन थी, Mirabai, very very most important. Baba Narharidas, तो ये कौन थे, तुलसीदास। तो ये सारे दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। अग्रदास, तो इनके शिष्य थे नाभादास। ये आप देखिए थोड़ा सा आप दिमाग ऐसे भी लगा सकते हो, कई बार ऑप्शन में क्या होता है, जैसे आपका ये अग्रदास आया है तो आपने इसको कैसे याद कर लिया, नाभादास। तो कई बार ऐसा हो सकता है कि उसमें आपको ऑप्शन में बाबा नरहरिदास भी मिल जाए, तुलसीदास मिल जाए, तो आप कंफ्यूज हो जाओ। लेकिन कई बार क्या होता है कि ऐसे ऑप्शन आपको मिलेंगे ही नहीं। आपको बिल्कुल जैसे मान लो अग्रदास के शिष्य कौन थे, तो आपको एक ऑप्शन होगा नाभादास, एक होगा जायसी, एक होगा उस्मान और एक होगा वल्लभाचार्य। तो आपको बड़े आराम से आप इसको ट्रिक मार सकते हो। तो इस तरीके से भी कभी-कभी दोस्तों याद कर लिया करो। बाकी नाम अगर आपको याद हो जाए तो ये तो बहुत ही अच्छी बात है, ठीक है। फिर है शेख मोहिदी। तो शेख मोहिदी की जो शिष्य थे वो थे जायसी। हाजी बाबा इनके शिष्य थे उस्मान। महावीर प्रसाद द्विवेदी, तो इनके थे मैथिली शरण गुप्त और प्रेमचंद्र और निराला। तो ये, ये तीनों बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, ये पूछे जाते हैं एग्जाम में। फिर है आपके विष्णु स्वामी, तो विष्णु स्वामी के थे आपके शिष्य वल्लभाचार्य, ठीक है। और वल्लभाचार्य के जो शिष्य, देखिए आप यहाँ पे इनको ऐसे याद कर लो आप, वल्लभाचार्य के जो शिष्य थे वो कौन थे, सूरदास थे, ठीक है। तो ऐसे मतलब इधर उधर से घूम फिर के थोड़ा सा याद कर लो तो एग्जाम के टाइम पे क्या होता है, ये चीजें आपको याद आ जाएंगी, बनी रहेंगी याद। तो दोस्तों ये थे हमारे पूरे गुरु शिष्य, और जल्द ही मैं आपके लिए नेक्स्ट वीडियो लेके आऊंगा। इस वीडियो को आप शेयर करें अपने दोस्तों के साथ सोशल मीडिया पे, और कमेंट करके मुझे टॉपिक भी बताएं कि आपको कौन से टॉपिक पे, कौन से टॉपिक में सबसे ज्यादा प्रॉब्लम आपको हो रही है, तो फिर मैं सबसे पहले वही टॉपिक आपका लेके आऊंगा। चलिए दोस्तों, thank you, thank you very much.